अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ you. आज की इस वीडियो में हम साउथ एशियन लिटरेचर के एक नावल salt and saffron को डिस्कस करेंगे, जो कि लिखा है कामिला शमसी ने। कामिला शमसी एक पाकिस्तानी राइटर हैं और इस वीडियो के अंदर आपको नावल के समरी, themes और एनालिसिस के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो वक्त ज़ाया किए बगैर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा राइटर का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं ताकि हमें वो उसका उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू है इस नावल के बारे में वो समझने में आसानी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। Who is Kamila Shamsie? Kamila Shamsie is a Pakistani writer. She was born in 1973 in Pakistan and her first novel uh, In the City by the Sea was shortlisted for the Mail on Sunday. उसके बारे में अब इसके बाद इसकी जो अचीवमेंट्स है उनकी बात की गई है। Kamila Shamsie is a Pakistani writer. She was born in 1973 in Pakistan. उसके बाद जो है इसकी कुछ अचीवमेंट्स बताई गई हैं। तो जो यहाँ बताया गया कि salt and saffron की जो नावल है won won her a place in orange list of 21 writers for the twenty first century. ठीक है। उसके अलावा in 1999 Kamila received the Prime Minister Award for the literature in Pakistan. ये इसकी अचीवमेंट्स बताई गई हैं। ठीक, अब ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको हम पढ़ लेते हैं जो हमारे लिए यूज़फुल होंगे बहुत। It's a novel about Pakistani society. As far as salt and saffron is concerned, it is the division of society on the basis of class, richness and the resources. Title ही हमें क्या बता रहा है कि it is a division of the society on the basis of class, richness and resources. Class division इसमें दिखाई गई है, एलीट और मिडिल क्लास के दरमियान कंपैरिजन किया गया है। अब जो टाइटल रिप्रेजेंट कर रहा है salt and saffron, अब salt क्या है? We use salt and saffron in our foods. Food relation is very important to this novel. Salt is commonly available as the cheapest ways. We know everyone has salt but not saffron. As far as saffron is concerned, saffron is spice and expensive. अब ये salt और saffron का कंपैरिजन गरीबी और अमीरी से किया गया है, मिडिल लोअर क्लास से और एलीट क्लास से। तो जो salt है वो गरीब लोगों को सिम्बलाइज कर रहा है और saffron जो है वो एलीट क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो इस नावल में इसका टाइटल में ही सबसे पहले हमारे पास क्लास डिवीजन का हमें थीम नज़र आता है, salt and saffron. बहुत दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों ही इतने एक जैसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये इनमें फ़र्क है। ठीक है, उसके बाद उसके बाद नावल की समरी शुरू करने से पहले हम इसके करेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं ताकि हमें पता चले कि क्या हो रहा है नावल में। ये एक दर्द दिल फैमिली के बारे में नावल है जिसके कुछ मेंबर्स हैं और वो आ, जिनमें सबसे पहले आलिया है। Alia is the main protagonist going back from the US to her family in Karachi by way of London. Alia जो है वो इस नावल की प्रोटैगनिस्ट है जो कि अमेरिका से कराची वापस जा रही है अपनी फैमिली के पास और रास्ते में वो लंदन रुकती है अपने कुछ कज़न्स के पास। She last talk to her dadi paternal grandmother four years ago when they had a massive falling out. ठीक है, उसने चार साल पहले अपनी दादी से आखिरी दफ़ा बात की थी और तब भी उनमें काफ़ी बहस मुबासा हुआ था। After avoiding her for four years Alia thinks that it's time to heal the breach. अब वो इसके बाद चार साल की लड़ाई के बाद अब आलिया सोचती है कि शायद अब उसे अपनी दादी से पैचअप कर लेना चाहिए। उसके बाद एक और करेक्टर है आबिदा दादी, वही जो आलिया की दादी है। She is the grandmother of Alia. Then Maryam Apa, Maryam Apa is Alia sister. Alia and the whole family enjoy Maryam and Masood dishes. Masood को ना इनका एक फैमिली कुक है, कुक मसूद, ये भी मरियम जो है वो आलिया की सिस्टर है और कुक मसूद इनका फैमिली कुक है जो कि एक लोअर क्लास से बिलोंग करता है। और बाद में क्या होता है कि मरियम आपा उस और वो प्यार करने लग जाते हैं और मरियम आपा उससे शादी कर लेती है। फिर एक और करेक्टर है Khalil. Khalil Khalil also belong to lower class and Alia loves Khalil. ठीक है, मरियम आपा कुक से प्यार करती है और उससे शादी कर लेती है और जो आ, आलिया होती है उसको किससे प्यार होता है? खलील से, वो भी लोअर क्लास से बिलोंग करता है। उसके बाद हम नावल की समरी शुरू करते हैं। नावल की समरी चैप्टर वाइज तो बहुत लंबी हो जाएगी, तो इसमें जो मेन बेसिक पॉइंट्स हैं, जो कि इवेंट्स हुए हैं और उनकी सीक्वेंस क्या थी, हम उन्हीं को डिस्कस कर लेंगे। शॉर्ट से वीडियो में यही कवर हो सकता है। इसके अलावा इसकी समरी के chapter wise summary already YouTube पर है। ठीक है, salt and saffron summary. Salt and Saffron by Kamila Shamsie is a light-hearted book about family history, class division, prejudices and fam- family love. Shamsie has created a fictional aristocratic family proud of its roots that go back many centuries. इसमें शुरू में ये बात बता दी गई है कि दर्द दिल फैमिली है जो कि उसकी जो अब भी जो मेंबर्स हैं वो सारे अपनी फैमिली के लिए काफ़ी प्राउडफुल हैं, उसको काफ़ी अच्छा अपने लफ्ज़ों में याद करते हैं। She has used this family as an example of the elitism and caste system deeply embedded in our culture in the guise of family values and pride. इससे क्या होता है कि हमें ये पता चल रहा है कि पाकिस्तान में क्या कल्चर है कि लोगों लोग एलीट क्लास के लोग जो होते हैं वो कैसे उनमें अपनी फैमिली की जड़ें जो हैं वो पाई जाती हैं। Next, the very name of the family Dard Dil, family का नाम क्या है दर्द दिल, जो इस नॉवल में बताई गई है, so unreal that you know what will follow can be Satirical and tongue in cheek. मतलब इसमें उनके जो आबाओ अजदाद हैं, उनके जो काम है वो एक्स्ट्रा ही कोई लेजेंड्स वाले हैं, तो एक आम इंसान सुन के वो हैरान ही रह जाता है। This family Dard Dil is proud of its heritage and the love to tell stories mainly about their ancestor. अब जो इस नॉवल में जो दर्द दिल फैमिली के मेंबर्स बताए गए हैं वो क्या है, अपने proud of their heritage and love to tell their stories. Most of these stories are about the not quite twins. और ये है कि इसमें अक्सर जो है ना इनकी ख़ानदान में अक्सर स्टोरीज़ जो है वो ट्विंस के बारे में है, कभी दो भाई हैं, कभी दो बहनें हैं, और जो करंट स्टोरी चल रही है वो भी दो सिस्टर की है। अभी इसकी समरी कुछ ऐसे थी कि एक लड़की आलिया नाम की जो कि अमेरिका से आ रही है कराची, और रास्ते में वो अपने कज़न्स के यहाँ रुकती है लंदन में, और उसकी फ़्लाइट में वो एक खलील नाम के बंदे से मिलती है जहाँ पे उसकी गपशप होती है, और वहाँ से उनकी उनकी कन्वर्सेशन से ही एक्चुअली प्ले स्टार्ट हो रहा है, और उसमें सॉरी नावल स्टार्ट हो रहा है, और उसमें भी वो अपनी ख़ानदान के बारे में उसको स्टोरी सुनाती है। ठीक है, अब क्या बता रहे हैं कि Alia is the main protagonist going back from the US to her family in Karachi by the way of London. She last talk to her दादी। अब वो अ, कराची आ रही है, तो यहाँ बताया गया है चार साल बाद कराची आ रही है और चार साल पहले ही उसने अपनी दादी से बात की थी। इस बीच उसकी दादी से कोई बात नहीं हुई। आखिरी दफ़ा जब उसकी दादी से बात हुई तो उनके दरमियान एक झगड़ा हुआ था किसी बात को लेके। Four years ago, when they had a massive falling out, after avoiding her for four years, Alia thinks that it's time to heal the breach. But first she makes a stop in London to see her older cousin with whom she is very close, ठीक है? And it is there that her own story seems to take an unexpected turn. She not only finds herself attracted to a boy who might be unacceptable to her family, but also meets the Indian side of her family. अब क्या होता है कि आलिया की जो एक सिस्टर थी मरियम आपा, वो एक कुक से शादी कर गई थी, जिसकी वजह से उनके ख़ानदान में काफ़ी मसले क्रिएट हो गए थे। अब आलिया को भी एक लोअर क्लास मेंबर से प्यार हो गया है जिसका नाम खलील है, जिससे वो एक फ़्लाइट में मिलती है, तो वो अब उसकी तरफ अट्रैक्टेड हो गई है। The Indian and Pakistani side of the Dard refuse to acknowledge each other. अब वो जो लड़का है खलील, वो इंडियन साइड से बिलोंग करता है, लेकिन जैसे ही वो पाकिस्तान आए तो उनकी वो ग्लोरी नहीं रही, उसकी फैमिली से वो सब कुछ छीन लिया गया। तो जो ये दोनों फैमिलीज़ हैं आपस में एक दूसरे को वैल्यू नहीं कर रही और इनकार कर रही है कि वो लोग एक दूसरे को नहीं जानते। उसके बाद and still carry old wounds from the time of partition, लेकिन पार्टीशन के टाइम पे जो उनकी तकलीफ़ें थी, उनके ज़ख़म अभी भी हरे भरे हैं। Alia learn something about herself. Alia अपने बारे में कुछ सीखती है during the meeting with her Indian relative. Khalil से मीटिंग के बाद वो ये अपने आप से सीखती है कि वो अपनी ज़िंदगी से चाहती क्या है। Essentially a love story. Salt and Saffron also takes a look at the deeper consequences of the Indo Pak partition. एक तो ये deeper consequences of Indo Pak partition को देख रही है एंड उसके बाद prejudices that are passed down through generation in the form of class and caste. अब ये जो दर्द दिल फैमिली है ये एलीट क्लास से बिलोंग करती है, तो ये बाकी लोगों को बहुत जो है ना हकीर समझते हैं और ये अपनी फैमिली के एंसेस्टर्स को बड़ा ग्रेट और करके ज़ाहिर करते हैं। How family history is written through stories that become legends as time passes. अब इसमें जो ना स्टोरीज जो इनकी आलिया ने नरेट की हैं या किसी के भी थ्रू में जो स्टोरीज नरेट हुई हैं, ये जो है ये बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डनरी उनकी क्वालिटीज़ हैं उनके एंसेस्टर की। तो ये बता रहे हैं कि कैसे जनरेशन टू जनरेशन ये स्टोरीज जो है शिफ्ट होती हैं। अब आलिया तो अपनी दादी से मिलती है और उसके बाद बहुत सारे इवेंट्स होते हैं जो कि इसमें तो नहीं है, लेकिन अगर आप चैप्टर वाइज समरी पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। एट the end होता क्या है कि आलिया के जो ख़ानदान वाले होते हैं पहले तो वो नहीं मानते उसकी और खलील की शादी के लिए, लेकिन वो उनको कन्विंस कर लेती है और एट the end उनकी आपस में शादी हो जाती है। तो इससे ये ज़ाहिर होता है कि जो आलिया का करेक्टर है ये बहुत स्ट्रॉन्ग करेक्टर है। ये इसमें इस करेक्टर के थ्रू हमें वुमेन एम्पावरमेंट नज़र आती है कि एक स्ट्रॉन्ग करेक्टर है आलिया का ऐसी पेट्रियार्कल सोसाइटी में, मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, Pakistani culture mostly male dominant है, तो उसमें एक आलिया का जो करेक्टर है ये बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाया गया है। अब हम इस नावल के themes को देखते हैं। तो सबसे पहला थीम है वुमेन एम्पावरमेंट। ये नावल का सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट और सबसे प्रोमिनेंट थीम नज़र आता है हमें, क्योंकि यहाँ पे सारे करेक्टर्स ही फीमेल करेक्टर हैं, जैसा कि आलिया, मरियम और उसके अलावा जो दादी, उसका करेक्टर, पहले दादी की भी स्टोरी इसमें डिस्कस की गई है। तो हम देखते हैं salt and saffron depicts the Shamsi's keen observation of the Pakistani society and the role of women in it, delineated through the portrayal of a wide range of characters by portraying the spirit of rebellion in the self-willed Mariam to the disconcerting conflict faced by Alia, from the woman like Dadi who get willingly immersed in their traditional roles to the utter brutality faced by women like Taj. Shamsi advocate a more liberated attitude of the society toward its women. इसके अलावा यहाँ पे ना एक ताज का करेक्टर भी है। ताज कौन है? ये जो मैं मिस कर गई हूँ, ये ताज कौन होती है? ये इनकी फैमिली दाई, फैमिली पूरी की दाई होती है, जो कि इसने दर्द दिल की फैमिली के सारे बच्चों को अपनी आंखों से, मतलब वो अपने हाथों से जना हुआ होता है। तो ये वो ताज की बात कर रहे हैं। Central female character are in the process of refining and rediscovering their roles. जैसा कि आलिया का करेक्टर है वो अपने सेटिस्फाई है अपने फैमिली वैल्यू से, लेकिन एट अ पॉइंट वो ये सोचती है कि उसे लाइफ में पाना क्या है, उसका मकसद क्या है, वो करना क्या चाहती है ज़िंदगी में, जब वो एक लोअर क्लास के बंदे से प्यार करने लग जाती है। उसके बाद position and relationship within the given social order.
Her central female characters are able to discover their potential and they do subvert the patriarchal ideology by opting for an independent existence. अब जो सारे करेक्टर्स हैं इसमें फीमेल के स्ट्रॉन्ग करेक्टर है। मरियम आपा अपने लिए डिसीजन लेती है जो कि कुक से शादी कर लेती है अपनी घर वालों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़। उसके अलावा जो आलिया का करेक्टर है, आलिया एक स्ट्रॉन्ग करेक्टर है, प्रोटैगनिस्ट है और उस वो काफ़ी इंटेलिजेंट है। एक तो उसकी ये अचीवमेंट है कि वो बाहर के मुल्क में पढ़ने गई भी है। उसके अलावा वो जो है वो वो भी अपनी फैमिली को कन्विंस कर लेती है उससे शादी करने के लिए, खलील से। ठीक है, उसके अलावा that is self chosen and enables them to lead their life on their terms and not on what society requires of them. ठीक है, ये जो करेक्टर्स हैं वुमेन के यहाँ स्ट्रॉन्ग दिखाए गए हैं, तो इसमें हमें वुमेन एम्पावरमेंट का थीम मिलता है। उसके अलावा नेक्स्ट थीम है हमारे पास क्लास डिफरेंस का। The title itself reveals the theme of the novel. Title में ही हमें क्लास डिफरेंस नज़र आती है salt and saffron के थ्रू। जैसा मैं हमने पहले स्टडी किया कि salt जो है वो लोअर क्लास को रिप्रेजेंट करता है और जो saffron है वो एलीट क्लास को रिप्रेजेंट करता है। Salt represent the poor and the saffron represent the elite class. Saffron is used in Shahi food, so it means it this used by elite class. Salt and saffron is used to describe the class division of the society. Like Dard Dil family who belong to elite and middle class, salt is symbolically representing Khalil who is studying in America but he belongs from the middle class of the Karachi. ठीक है, इसी तरह मरियम आपा और जो कुक है उसमें मरियम आपा saffron है और कुक जो है वो salt है, क्योंकि मरियम आपा एलीट क्लास बिलोंग करती है और जो कुक है वो लोअर क्लास से बिलोंग करता है। इस नेक्स्ट थीम है हमारे पास tradition and modernity. The novel is a playful account of past memories revisited and preserved by family lore. ठीक है, ट्रेडिशन को जाहिर कर रहा है कि पूरी फैमिली जो है अपने एंसेस्टर से ऑब्सेस्ड है और वो उनके अपने उनकी स्टोरी सुनाती रहती है। It is an appropriation of those traditional views in the modern scene by the members of new generation. New generation के मेंबर हैं उनको भी जो है अपनी ट्रेडिशनल वैल्यूज़ का एहसास है और पता है उनको। Therefore the novel becomes a microcosm of the traditional versus modern values conceived by the family members of Dard Dil family. The novel is an effective display of past Muslim culture and political glory, yet it reveals revisits the current issues of identity, displacement and immigration. ठीक है, अब देखिए आपके जो मुस्लिम जो वो जितने भी अपने लेजेंड्स की बात करती हैं वो सारे मुस्लिम हैं, तो इस नॉवल में मुस्लिम ग्लोरी को भी डिस्कस किया गया है। तो उसके अलावा The article situates the story of Dard Dil within the theoretical context of globalization and post-colonialism.
इस तरह इसका हमें ये मिलता है जैसा कि इंडिया और पाकिस्तान से जो जब पार्टीशन हुई तो जो हमारा सब कॉन्टिनेंट था इंडिया, उससे जो बहुत सारे लोग हैं वो पाकिस्तान आए और बहुत सारे लोग बिछड़ गए। अब दो फैमिलीज़ बिछड़ी हुई हैं जो जो कि एक दूसरे को जानने से ही इनकार कर रही हैं। And reads the flux and the change that the Pakistani fiction reflects as it enters a new realism of change, national, social and individual perception in the past partition and the post colonial era. ठीक है, इस तरह से हमें ट्रेडिशन एंड मॉडर्निटी का थीम मिलता है। नेक्स्ट थीम है जो हमारे पास वो लव का है। ऑब्वियसली लव का थीम बड़ा इंपॉर्टेंट थीम है इसमें। Mariam Apa falls in love with Cook who belongs to lower class of the society, so we can say that Mariam and Masood Salt and Saffron, when they decided to marry with each other and they known that their marriage is not accepted by the family, it has created a lot of trouble in the society and no one were expect, accepting Mariam Apa. अब इस दोनों की शादी की वजह से इनकी फैमिली में काफ़ी मसले पैदा होते हैं, लेकिन जो उनका लव होता है वो उसको प्रेफर करते हैं और वो एक दूसरे से शादी कर लेते हैं। Same is occur with Alia and Khalil as well. Alia chooses Khalil for marriage who lived in Liaquatabad in Karachi, that indicates that he belongs from middle class. At the end Alia family accept that Alia can marry Khalil. तो लव इसमें भी, लव का भी थीम हमें नज़र आता है इस नावल के अंदर। तो ये कुछ themes के नावल के। अब हम इसका एनालिसिस देखते हैं। Miss Shamsi prose is elegant, lyrical and witty. Her dialogue is humorous at times, pensive and poignant, and at the other fast and furious. Salt and Saffron is substantial novel to be savored to the last word. Miss Shamsi does not disappoint in this extraordinary book. She explores here the complexities of family relationship, the generational legends that approach mythology, feuds that last for 100 years, births, deaths, love, secrets and scandals. इस नॉवल के अंदर अगर आप इसके टेक्स्ट को देखें तो बहुत सारी चीज़ें, टाइम और ग्लोरी ऑफ द पास्ट, बहुत चीज़ें डिस्कस की गई हैं। बहुत इसमें वैरायटी चीज़ों की मिलती है, culture, food, love, death, secret, scandals. All the dramas are universal, but the author has focused her tale on the Dard Dil family and aristocratic Nawab family descended from royalty as far back as the Mughal dynasty. This huge feudal claim made their home before partition in 1947 in Dard Dil India. Now most are Pakistani and have been incommunicado with their former loved ones on the other, other side of the border since the declaration of Pakistan statehood. The clash between cultures Pakistani and Anglo and the prohibition of the living below one class are also tackled here. तो अब इस नॉवल के अंदर हमें क्या नज़र आता है, जो ट्रेडिशन और मॉडर्निटी को हमने पहले ही डिस्कस कर लिया और इसके बारे में इस आर्टिकल में क्लास डिवीजन की बात की है जो कि हम पहले ही डिस्कस चुके कर चुके। न्यू चीज़ हमने ये देखी जो हमने मिस कर दी थी कि इस नॉवल के अंदर जो है बहुत सारी जो है हिस्ट्री की चीज़ों को डिस्कस किया गया है, कल्चर को डिस्कस किया गया है, स्पेशली पाकिस्तानी कल्चर को डिफरेंट फूड आइटम्स को यूज़ करके। तो होप सो इस वीडियो में आपको salt and saffron की कंप्लीट जो है वो अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। Thank you for watching.